श्री गनेशाय नमहा, नमशकार दोस्तों, ये राशी फल चंदर राशी पर आधरीत है, चंदरमा मन का कारक है, हमारे मन और मश्तिश्क पर चंदरमा का गहरा प्रभा होता है, हमारे रोज की जीवन में चंदरमा की वज़े से हम काफी बदलाव महसूस करते हैं, और आज सफलता लाएगा, आपके अठके हुए काम पूरे हो जाएगे, मन पसंद रहेगा, खुशनुमा माहोल रहेगा, नोकरी में और बिजनेस में दोनों जगे आपको लाभी लाभ मिलने वाला है, जी हाँ धनभाव में चंदरमा होने से आपको धन की प्राप्ती हो सकती है, आज का निवेश आपको अच्छा फाइदा दिला सकता है, ये दिन आपके परिवार वालों के साथ मजे में बितेगा, जी हाँ दूसरा घर कुटुम्ब का स्थान भी माना जाता है, आपके परिवार में इस दिन कोई छोटा मोटा फंक्शन भी हो सकता है, पारिवारिक सु परिवार से और धन से जुड़ा हुआ है, ग्रहों की पोजीशन आपके ही फेवर में होने के कारण पारिवारिक वधन के मामले में काफी लाब मिलने वाला है, अगर किसी से मनमुटाव या तकरार है तो आज रिष्टे अच्छे बनेंगे, बिजनेस में मुनाफा वधन प प्रिवार के लिए प्लानिंग करना अच्छा रहेगा, जी हां आपने फ्यूचर के लिए प्लानिंग करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया है प्लानिंग जरूर करे, अगर कोई एक्जाम है, किसी कॉम्पिटिटिव एक्जाम की त्यारी में जुटे है, तो समय आपके साथ है बिल्कुल चिंता ना करे विदेश जाने के मोके भी इस समय में आपको मिल सकते है या विदेश से धन कमाने के मोके भी इस समय में आपको मिल सकते है तो मोकों का फाइदा जरूर उठाए अगर परसनल लाइफ की बात करते है लव लाइफ की बात करते है तो लव लाइ तो समय अच्छा है कर सकते हैं सफलता मिलने की पूरी संभावना रहेगी आज का दिन प्रसन्यताव आनंद से भरपूर रहेगा इस वज़े से दिन का पूरा लाव उठाए दिन को पूरी तरे से एंजोय करने की कोशिश जरूर करे अगर स्वास्ती की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो इस दिन स्वास्ती से जुड़ी कोई भी परिशानी नहीं होगी दिन आनंद से भरपूर होगा जो पहले से बीमार है उन्हें भी आराम मिल सकता है अपने खान पान पर ध्यान दे योगा करे प्रानयाम करे और सुबह का टहलना शुरूर रखे अगर आपको ये जान करे अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करे दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देत तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उनके रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चचत के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चचत के उपर रख देते है ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चचत के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते है धन ला सकते है मा ल